रिया की चचेरी बहन मंजू छुट्टी मनाने के लिए नीचे आई है, और यह पहली बार है जब मंजू किसी पहाड़ी गांव में गई है। दोनों चचेरी बहन उठते हैं और खिड़की से बाहर देखते हैं। यह एक खूबसूरत दिन है। रिया की मां उनके बिस्तर के पास खड़ी है और मुस्कुरा रही है।
Good morning sweethearts.
आज हमें बहुत कुछ करना है। आज क्या खास है आंटी?
मंजू ने पूछा।
आज phooldei है।
फूल डी। फूल डी क्या होता है?
लड़कियों ने पूछा।
यह फूलों का त्योहार है। हम इसे मार्च में अपने पहाड़ी राज्य उत्तराखंड में मनाते हैं। phooldei के साथ हम वसंत ऋतु का स्वागत करते हैं।
और रंगीन फूल वसंत का जश्न मनाने के लिए एकदम सही हैं।
रिया ने खुशी से कहा।
हाँ, क्या तुम जानते हो कि phooldei फसल कटाई का त्योहार है?
फसल का त्योहार क्या है आंटी?
मंजू ने पूछा।
यह एक ऐसा त्योहार है जब अच्छी फसल को सेलिब्रेट किया जाता है। किसान कई बीज बोते हैं। ये बीज पौधों में विकसित होते हैं जो हमें भोजन देते हैं।
उसने समझाया। भोजन के बारे में सोचकर लड़कियों को भूख लगती है।
क्या हम phooldei पर कुछ खास खाते हैं?
रिया ने पूछा।
हाँ, हम सेई खाते हैं। यह चावल के आटे और दही से बनी एक मीठी डिश है।
वाह, हम सी खाना चाहते हैं।
दोनों ने कहा।
पहले मेरे साथ जंगल में फूल लेने चलो।
Okay aunty.
मंजू ने कहा। माँ रिया और मंजू को टोकरियां देती हैं। फिर वे घर से बाहर चले जाते हैं।
माँ, हम phooldei कैसे मनाते हैं?
रिया ने पूछा।
छोटी लड़कियां टोकरियों के साथ जंगल में जाती हैं और वे वसंत के पहले फूल इकट्ठा करते हैं।
वे फूलों के साथ क्या करते हैं?
लड़कियों ने पूछा।
वे अपने घरों के दरवाजे को फूलों और चावल से सजाते हैं। फिर वे चावल, गुड़, नारियल, फूल और पत्तियों के साथ एक थाली भरते हैं।
वे आगे क्या करते हैं? रिया ने पूछा।
सभी छोटी लड़कियां एक साथ आती हैं। वे अपनी थाली लेते हैं और पड़ोस के घरों में जाते हैं। वे घरों में लोगों को विश करते हैं। बदले में उन्हें उपहार मिलते हैं।
वाह, उन्हें क्या उपहार मिलते हैं?
मंजू ने पूछा।
अब मुझे याद है, पिछले वसंत में मुझे मिठाई, पैसा, गुड़ और छोटे खिलौने मिले थे।
रिया ने कहा।
बहुत मजा है। हम शाम को क्या करते हैं?
मंजू ने पूछा।
हम दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलने जाते हैं और हम एक दूसरे को मिठाई देते हैं। हम वसंत की अपनी खुशियों को ताज़ा करने के लिए गीत भी गाते हैं।
माँ, रिया और मंजू जंगल पहुंचते हैं। रिया कई सुंदर फूल इकट्ठा करती है, वह उन्हें टोकरी में रखती है। जल्द ही टोकरी फूलों से भर जाती है।
आओ माँ, चलो अब घर चलते हैं और phooldei मनाते हैं।
रिया ने कहा।
हाँ रिया, चलो चलते हैं। मैं हमारे खाने के लिए सेई बनाऊँगी। तुम दरवाजे को फूलों से सजा सकती हो।
वे खुशी खुशी घर लौट जाते हैं।